और वापस एक बार फिर सम बात करते हैं वार जोन से आरी बड़ी खबरों की तो इस्राइल के रक्षा मंत्री गैलंट का बड़ा बयान सामने आया है सेक्यूरिटी काबिनेट की बैटर के बाद उनका ये बयान आया है स्वर्ग के द्वार खुले समय आ गया है ये कहा है गैल जो तक तलक और आकरामक टेवर हैं वो क्या कह रहे हैं समझने की करते हैं कोशिश कहते हैं बदले का समय आ गया है ये सीधे संकेत इस्राइल देने की कोशिश कर रहा है सवाल देखिए क्या है क्या सेक्योरिटी कैबिनेट ने एक्टमी साइट पर हमले को बंजूरी दे दी है ये वो बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है आप याद कीजिए जो बाइडन ने भी इसराइल को ये मैसेज देने की कोशिश की थी कि ऐस मत करना लेकिन इसराइल कब क्या कर देगा ये कोई जानता नहीं मेजर जनरल संजे सौई साब हमारे साथ मौजूद हैं सौई साब क्या अमेरिका की तरफ से ताकीद करने के बाद भी इसराइल वो खदम उठा सकता है जिस से इस पूरे के पूरे रीजिन में कोहराम बर्प हो जाए न्यूक्लियर साइट पर हमला हो सकता है क्या इरान की बिल्कुल समीर वाकरी में एक एहम कोश्चन है ये क्योंकि इसराइल ने बदला लेना है करना जरूर कुछ ना कुछ है गैलन्ड ने साफ कहा दिया है और कब करेंगे कैसे करेंगे ये बात शुरू से उन्हों साइट साइट पर अठेट करेंगे जहां तक अभी आपका सावाल है नचुब्लियर सेशिलीडी बदने का समीर यहां पर देखा जाएका कि न्यूक्लियर फैसिलीडी पर अटैक करने क्या फाय impatient क्या देक इसराइल को सबसे बढ़ा खतरा है कि एरान कय न्यूक्लियर प्र ना बन जाए और जैसा कई बार आई ए ये ने भी बोला और वेस्टरन कंट्रीज भी ये कहती रही है कि ये तकरीबन दो-तिन हफ्ते दूर है नियुक्लियर पाउर बनने से बीच में कुछ ऐसी बात भी चलिए कि शाय दिनों ने नियुक्लियर परयोग कर लिया है वो किया न नियुक्लियर पर अटैक करते हैं सक्सेस की चांसे कितने हैं देखें फैसलिटी उनकी काफी डीप है माउंटेंस के अंदर उसके लिए ये बंकर बस्तिंग भी काम नहीं आएगा दूसरी बात है कि क्या रेडियेशन का खत्रा हो जाएगा पूरे इलाके में खत्रा हो निकल के आता है जो मुझे लग रहा है कि सरकारी बदली कर दें कहीं लेकिन इतने दिनों से इतने दिनों से इरान को भी पता है कि कोई बड़ा हमला हो सकता है तो काउंटर स्ट्राटेजी इरान ने तैयार जरूर की होगी क्या होगी ये सवाल हम आगे आपके सामने रखें और इस्राइल इसका जवाब जरूर देगा